एक ऐसी खबर जिसके कारण ये स्टॉक पिछले चार ट्रेडिंग सेशन में 18 परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी दिखा चुका है। लेकिन अब जो खबर निकल के आ रही है, जो अभी अभी पिछले एक दो घंटे पहले ही आप कह सकते हैं एक न्यूज़ पोर्टल मैंने पढ़ी, उसके हवाले से ये खबर निकल के जो आ रही है वो बहुत बड़ा झटका है निवेशकों को। दोस्तों मैं किस खबर की बात कर रहा हूं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, अगर आपको नहीं पता है। और मुझे लगता है कि इस खबर के ऊपर अभी तक इतनी ज़्यादा चर्चा हो चुकी है कि मोस्ट प्रोबेबली लगभग वो कह लीजिए निवेशक या जो लोग मेरे वीडियो देख रहे हैं उन्हें जिस खबर की मैं आपसे साथ चर्चा करने वाला हूं उसका पता होगा। नहीं पता है जुड़े रहिए, आपको मैं आगे बताऊंगा। और जो एक और कह लीजिए ट्राई का जो डेटा निकल के आया है, क्रिसिल ने जो उसके बारे में कहा है, ये तमाम जो न्यूज़ थी दोस्तों वो आपके साथ चर्चा करूंगा। क्योंकि रिटेल निवेशक ऐसे स्टॉक जो नौ रुपए, दस रुपए, आठ रुपए के होते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं, हैं एंथुजियास्टिक रहते हैं उस पर निवेश करने के लिए। और कोई एक छोटी सी खबर उस स्टॉक को अगर बहुत तेज चला देती है तो उसमें निवेशकों को फंसने का खतरा बहुत ज़्यादा हो जाता है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amitabh Mishra और आज बात करने वाला हूं दोस्तों मैं Vodafone Idea के ऊपर। तो खबर क्या थी दोस्तों, खबर ये चल रही थी कि जो अमेज़न है वो बीस हजार करोड़ का निवेश करने वाला है, किसमें दोस्तों, Vodafone Idea पे। और ये न्यूज जंगल में आग की तरह फैल गई और स्टॉक सिर्फ चार ट्रेडिंग सेशन में 18% से भी ज्यादा की तेजी दिखा चुका है। लेकिन अब जो खबर निकल के आ रही है वो बहुत ज्यादा कह सकते हैं आप निराशाजनक है। क्या खबर है और भी कुछ डेटा है जो आपके साथ शेयर करना है, तो उसके लिए सीधा मैं आपको लेके चलता हूं सबसे पहले शेयर प्राइस की तरफ। आप देखिए ये रहा Vodafone Idea का शेयर। अब मैं आपको दिखाऊं पिछले पांच, ये पांच दिन है, ये रहा छब्बीस तारीख ट्रेडिंग सेशन। आप देखिए पिछले चार ट्रेडिंग सेशंस में स्टॉक अट्ठारह दशमलव पैंतालीस प्रतिशत निचले स्तरों से ऊपरी स्तरों तक भागते हुए दिखा चुका है। लेकिन जो खबर अब निकल के आई है दोस्तों, आप देखें इधर, no proposal before board on Amazon funding Vodafone Idea. ठीक है, अब आप देखिए कोई no proposal before board on Amazon funding, कोई भी प्रपोजल नहीं है बोर्ड के सामने अमेज़न फंडिंग का। अब आप देखिए कितना ज्यादा आप कह सकते हैं एक झटका मिलेगा ये निवेशकों को। आगे अगर मैं दिखाऊं, आप देखिए आपको ये न्यूज है that Vodafone Idea has said that while it is actively pursuing avenues to raise fund, there is no proposal as reported by the media that is being considered by the board. देखिए फिर क्या हुआ, न्यूज आई, किसी को कुछ पता था नहीं, कोई कंफर्मेशन कहीं से नहीं आया गया, ना कहीं से बताया गया, सिर्फ हवा में बात उड़ा दी गई। और यही बात कहा जा रहा है कि Vodafone Idea कह रही है कि हाँ भाई हम देख रहे हैं, हमें फंड की जरूरत है और हम ऐसे बहुत सारे एवेन्यू देख रहे हैं जहां से हमें पैसे मिल जाएं। लेकिन जो खबर मीडिया में चल रही है कि अमेज़न हमें फंडिंग करने वाली है, इस पर कोई भी कह लीजिए आप आधार या तथ्य या सत्य कुछ भी नहीं है।
ठीक है। Now the Bombay Stock Exchange had sought clarification from Vodafone Idea. देखिए Vodafone Idea से क्लैरिफिकेशन मांगा किसने, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने, क्योंकि जब इतनी तेजी हो गई तो भाई आप बताए नहीं हो हमको, ये सब चीजें हो जा रही हैं, क्योंकि ये सब क्लैरिफिकेशन आपको बीएसई के सामने सबमिट करनी पड़ती है। तो ये खबर निकल के आई है, ठीक है। आगे देखिए, the telco Tuesday said in its clarification that its board had approved raising of funds up to an aggregate amount of rupees 25,000 crore. कि भाई इसके बोर्ड ने 25,000 करोड़ के आसपास का फंड अमाउंट जनरेट करना है, वो कह लीजिए फंड रेज करना है। The company keeps exploring various opportunities and option to raise fund within the authorizations given by the board. भाई हम देख रहे हैं जो भी बोर्ड ऑथराइज करेगा उस लिमिट में देख रहे हैं। A person familiar with the matter said there was no truth to the news report around an Amazon investment. ठीक है, एक, एक कह लीजिए फैमिलियर आदमी या सूत्रों के हवाले से खबर है, ये समझ लीजिए आप कि भाई उन्होंने कहा है कि ऐसी कोई भी खबर नहीं है कि बाज-, कि आप कह सकते हो कि अमेज़न इन्वेस्टमेंट करने वाली है। शुरुआत इस मंथ में क्या हुई थी कि VI's managing director Ravindra Thakkar had told Economic, Economic Times that the telco is closer than it has ever been to tie up roughly 20,000 crore it need from lenders and external investor to take on the rival Reliance Jio and Bharti Airtel. देखिए रविंद्र ठक्कर जी ने बस एक बात ऐसी कही कि भाई हम बहुत ज्यादा करीब हैं लगभग 20,000 करोड़ का फंड रेज करने के लिए to tackle the competition with Reliance Jio and Bharti Airtel. और जैसी खबर आती है बाहर बाजार में खबर आती है भाई अमेजॉन आ रहा है, अमेजॉन आ रहा है, और ऑपरेटर्स को खर्च मिला एक मौका, अब भगा दिया उन्होंने 18% की तेजी। अब भाई क्या होगा देखते हैं कल क्या होता है अब बाजार में, ठीक है। अब बात करते हैं भाई कि ये तो हो गई खबर, बाकी अब जो भी पढ़ना है इसमें तो कोई भी आप कह सकते हैं ज्यादा बात करने की इसमें जरूरत नहीं है। नेक्स्ट जो खबर है दोस्तों वो देखिए, एक आप कह सकते हैं पॉजिटिव भी है, लेकिन आप इधर देखें पॉजिटिव में दूसरी बताऊँगा क्रिसिल ने जो है, लेकिन एक बहुत बड़ी निगेटिव एक और खबर है that Vodafone Idea lost leadership in 5 circles. भाई लगातार गिरावट हो रही है इनकी लीडरशिप में, इनके फोर जी सब्सक्राइबर में। CRISIL said that because of losing subscriber for consecutive quarters, the telco lost leadership in over 5 circles. Regardless, because of the tariff hikes, the overall revenue for the telco are going to up. देखिए भले ही टैरिफ हाइक्स के कारण इनकी रेवेन्यू बढ़ रही है, लेकिन इनके सब्सक्राइबर घट रहे हैं, जो इनकी कह लीजिए लीडरशिप थी जो कई जगह पे वो एकदम जा गई है बादशाह, और जाकर के किसके पास पास होनी है, Reliance Jio. According to CRISIL, the EBITDA for the telco fiscal 23 would expand by 1 to 220 basis point. The tele uh, uh, density in the country is going to grow. This means more wireless service consumer will be available in the market for telco to add to their subscriber base. VI could benefit from this as the revenue will all go up. ठीक है भाई, लेकिन किसको मिला ये चीज? देखिए बात तो सही है कि टेलीकॉम जो है वो इंडस्ट्री बढ़ रही है, सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, इसका फायदा टेलीकॉम, अ, Vodafone Idea को भी होगा। After the tariff hike, SIM consolidation took place in telecom sector, which saw over private telecom losing about 37 million users. ठीक है, थर्टी सेवन मिलियन यूजर इन्होंने लूज किया दोस्तों, ठीक है। तो ये सब चीजें हैं, लेकिन मैं एक चीज कर दूं आपको, पर्सनली मुझे Vodafone Idea निवेश के लिए बिल्कुल नहीं पसंद दोस्तों। मेरी कोई पर्सनल होल्डिंग नहीं है, ना मैं कभी आप कह लीजिए ना किसी को बोलता हूं उसमें निवेश करने के लिए। देखिए, हमेशा जो कंपनी इतने ज्यादा डेट में हो, ऐसी कंपनी जो सिर्फ सर्वाइवल की लड़ाई लड़ रही हो, ऐसी कंपनी जिसके सामने रिलायंस और भारती एयरटेल जैसा इतना जाइंट कंपटीशन है, मुझे उसमें लॉन्ग टर्म में निवेश करने में कोई भी सही चीज नहीं लगती। देखिए, आप ट्रेड करना चाहते कर सकते हैं स्टॉप लॉस लगा के, that's another matter, but long term के लिए मुझे बिल्कुल नहीं पसंद है। और एक बहुत ही ज्यादा आप कह सकते हैं कि एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, वो करे तो ठीक है, मैं उन निवेशकों की बात कर रहा हूं जो एक बैलेंस्ड अप्रोच रखते हैं। तो ये सब चीजें आपको बतानी थी और ये भी बताना था कि भाई जो ये अमेज़न की बात चल रही है ये सरासर निराधार है, ऐसा मैनेजमेंट का कहना है। अब देखते हैं इसको किस तरह लेती है कंपनी और शेयर होल्डर, कल इसके शेयर में किस तरह की गिरावट होती है या क्या होता है, ये तो हमें कल ही पता चलेगा दोस्तों। तो एक छोटा सा वीडियो अगर पसंद आया हो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पहली बार आए सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ तक जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।